सो हे व्हाट्सअप गाइस, कैसा आप सभी। सो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं आप लोग अपने किसी भी Xiaomi, Redmi, Poco device के अंदर Android 14 का जो यहाँ पर अपडेट है वो कैसे यहाँ पर इंस्टॉल कर सकते हो। आप लोग देख पा रहे होंगे कंट्रोल सेंटर आप लोगों को यहाँ पर सेम टू सेम देखने को मिलता है, चाहे आप लोग इसको यहाँ पर स्लाइड ही क्यों ना कर रहे हो। ऑप्शन है वो सारे ही आप लोगों को यहाँ पर वर्किंग देखने को मिलते हैं वन क्लिक के अंदर। और जैसे आप लोग सेटिंग ऑप्शन के अंदर जाओगे तो आप लोगों को जो सेटिंग एप्लीकेशन का जो लेआउट है ना वो सेम टू सेम जैसे कि यहाँ पर गूगल के जो डिवाइस होते हैं ना, पिक्सल की डिवाइस, उनकी तरह है ना वही सेम देखने को मिलते हैं। बस चेंज है ना वो इतना सा है कि ऐप फोन के अंदर अगर आप लोग जाओगे और यहाँ पर अगर आप लोग चेक करोगे कि आपके डिवाइस के अंदर कौन सा एंड्रॉइड का वर्जन है ना वो चल रहा है, तो यहाँ पर तो Android 14 का शो होगा। लेकिन जैसे आप लोग इसको यहाँ पर इसकी एनिमेशन है वो यहाँ पर चेक करोगे, आप लोगों को यहाँ पर Android 13 का यहाँ पर जो वर्जन है वो यहाँ पर शो होगा। लॉक स्क्रीन के बारे में हम लोग बात करें तो लॉक स्क्रीन के अंदर आप लोग देख पा रहे होंगे ये आप लोगों को बड़ी वाली क्लॉक है वो देखने को मिलती है। और इसको जब आप लोग ओपन करते हो ना, पासवर्ड लगाने का जो इंटरफेस है वो भी आप लोगों को सेम टू सेम यहाँ पर गूगल के जो पिक्सल डिवाइस है उन्हीं की तरह देखने को मिलता है। आइकन पैक्स है वो आपको काफ़ी सिंपल मिलते हैं और काफ़ी कम देखने को मिलते हैं। तो इसको अगर आप लोग अपने किसी भी Xiaomi, Redmi, Poco device के अंदर इंस्टॉल करना चाहते हो तो सिंपल सा इसका एक छोटा सा प्रोसेस है। उसके लिए आपकी डिवाइस के अंदर दो चीजें है ना वो यहाँ पर होनी चाहिए। तो पहले तो मैं अपना डिवाइस है ना इसको पहले की तरह कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि आपको Android 14 का अपडेट है वो यहाँ पर इंस्टॉल करना कैसे है। एक चीज़ है यहाँ पर अगर आप लोग वॉल्यूम स्लाइड है इसको आप लोग ऊपर नीचे करते हो ना तो इसका जो इंटरफेस है वो भी आप लोगों को स्टॉक एंड्रॉइड है उसी की तरह यहाँ पर देखने को मिलता है। डिवाइस है वो वापस है पहले की तरह आ चुका है, जहाँ पर इसके अंदर एम आई यू आई का जो वर्जन है वो चल रहा है। वो जो मैंने आपको वर्जन दिखाया था ना Android 14 का, वो बस एक टेस्टिंग वर्जन था, उसके अंदर बग्स है ना वो भी हो सकते हैं। अभी बात कर लेते हैं इंस्टॉलेशन प्रोसेस के बारे में। तो इसके लिए आपके डिवाइस के अंदर दो चीजें है ना वो होनी चाहिए। फर्स्ट ऑफ ऑल आपका जो डिवाइस है वो लेटेस्ट एंड्रॉइड का जो वर्जन है उस पर यहाँ पर रन कर रहा होना चाहिए। और यहाँ पर आप लोगों को जाना है एडिशनल सेटिंग के अंदर और यहाँ पर जाना है डेवलपर ऑप्शन के अंदर। आपका जो डिवाइस है यहाँ पर इसका जो अनलॉक स्टेटस है ना, एम आई अनलॉक स्टेटस, वो यहाँ पर अनलॉक्ड होना चाहिए। अगर आपका फ़ोन है वो यहाँ पर लॉक्ड है तो आप लोग इसको अपने डिवाइस के अंदर इंस्टॉल नहीं कर सकते हो। जब भी आपका डिवाइस यहाँ पर अनलॉक होगा तब भी आप लोग इसको यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। नीचे आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है डी एस यू लोडर। अब आपको सिंपली इसके अंदर जाना है और इसके अंदर आपको चार ऑप्शन है वो देखने को मिलते हैं, सेकंड या फिर फोर्थ, इनमें से किसी पे भी आप लोगों को यहाँ पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर मैंने सेकंड वाले पे क्लिक कर दिया है। बड़ी सारी टर्म्स एंड कंडीशन है वो आ चुकी है। अब इसको आप लोगों को कर देना है एग्री और जो भी आपका पासवर्ड है वो लगा देना है। ऊपर की साइड एक फाइल है ना वो इंस्टॉल हो रही होगी जिसकी साइज आप लोगों को कम से कम दो से तीन जीबी देखने को मिलती है। तो यहाँ पर हमारी जैसे यहाँ पर ये फाइल है वो इंस्टॉल होगी, इस पर आप लोग जैसे क्लिक करोगे आपके डिवाइस के अंदर Android 14 का कंप्लीट इंटरफेस है वहाँ पर इंस्टॉल हो जाएगा। उसके अंदर कुछ बग्स है ना वो भी हो सकते हैं, जो कि मैंने आपको पहले ही बता दिया, जैसे कि स्क्रीन है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर ऑफ हो जाती है, आपको वापस से पावर बटन है इसको यहाँ पर ऑन करके वापस से इसको यहाँ पर ऑफ करना होता है। तो यही एक छोटी सी प्रोसेस है। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोगों को सब्सक्राइब कर लेना है। मैं मिलता हूं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।